Hello friends, study with Mayank के करंट अफेयर सेशन में आपका स्वागत है। ये current affair SSC, banking, railway, state PCS, CDS, CAPF, NDA और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम आदि में सहायक होंगे। आज की डेट है 1 मार्च 2022। तो चलिए आज का करंट अफेयर शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में किस संघ ने रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को अध्यक्ष पद से निलंबित कर दिया है? ऑप्शन ए अंतर्राष्ट्रीय जूडो महासंघ, ऑप्शन बी संयुक्त राष्ट्रीय संघ, ऑप्शन सी विश्व व्यापार संगठन, ऑप्शन डी विश्व स्वास्थ्य संगठन। देखिए, रूस और यूक्रेन के बीच एक इस वक्त भयंकर युद्ध चल रहा है। यूक्रेन पर रूस के आक्रमण के बाद रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को अंतर्राष्ट्रीय जूडो महासंघ के मानद अध्यक्ष के पद से निलंबित कर दिया गया है। खेल के अंतर्राष्ट्रीय निकाय ने यह जानकारी दी। ब्लैक बेल्ट धारक पुतिन आठवें डेन से सम्मानित होने वाले पहले रूसी बने थे, जो खेल के सर्वोच्च सम्मानों में से एक है। लेकिन आईजेएफ ने अब रूस के हमले के बाद पुतिन की भूमिका को निलंबित कर दिया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए अंतर्राष्ट्रीय जूडो महासंघ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने एलआईसी के आईपीओ में निम्न में से कितने प्रतिशत विदेशी निवेश को मंजूरी दे दी है? ऑप्शन ए तीस प्रतिशत, ऑप्शन बी बीस प्रतिशत, ऑप्शन सी पचास प्रतिशत, ऑप्शन डी साठ प्रतिशत। देखिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने आईपीओ लाने की तैयारी में जुटी एलआईसी के में स्वचालित मार्ग में 20 प्रतिशत तक प्रत्यक्ष विदेश निवेश को अनुमति दे दी है। सरकार के इस कदम से देश की सबसे बड़ी बीमा कंपनी के विनिवेश में आसानी होगी। इस संबंध में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई मंत्रिमंडल की बैठक में फैसला किया गया। भारत सरकार ने एलआईसी के शेयरों को आईपीओ के जरिए शेयर बाजार में सूचीबद्ध करने की मंजूरी दे दी है। आपको प्रीवियस कुछ प्रीवियस करंट अफेयर में जो मैंने आपको बताया था कि आईपीओ क्या होता है तो आपको याद होगा, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी बीस प्रतिशत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, भारत में विश्व बैंक के किस प्रमुख को वैश्विक ऋणदाता संस्था की एक प्रमुख एजेंसी का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है? Option A David Malpass, option B Gita Gopinath, option C Junaid Kamal Ahmed, option D Raghunath Rajan. देखिए, भारत में विश्व बैंक के प्रमुख जुनैद कमाल अहमद को वैश्विक ऋणदाता संस्था की एक प्रमुख एजेंसी का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अहमद उपाध्यक्ष के रूप में बहुपक्षीय निवेश गारंटी योजना की कमान संभालेंगे। वह विश्व बैंक के इतिहास में इतना ऊंचा पद हासिल करने वाले दूसरे बांग्लादेशी नागरिक हैं। उनसे पहले फैज चौधरी विश्व बैंक प्रशासन में उपाध्यक्ष के पद पर काबिज होने वाले पहले बांग्लादेशी नागरिक बने थे। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी जुनैद कमाल अहमद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर है, मैक्सिको ओपन को जीतकर स्पेन के निम्न में से किस टेनिस खिलाड़ी ने अपने करियर का इक्यानवा खिताब जीत लिया है? Option A David Ferrer, option D option B है आपका Fernando Verdasco, option C Tommy Robredo, option D Rafael Nadal. देखिए, मैक्सिको ओपन को जीतकर स्पेन के टेनिस खिलाड़ी राफेल नडाल ने अपने करियर का इक्यानवा खिताब जीत लिया है। नडाल का, नडाल ने अपना इक्यानवा एटीपी खिताब जीता। यह उनका वर्ष 2022 में तीसरा खिताब है। उन्होंने इस साल ऑस्ट्रेलियाई ओपन का खिताब भी जीता था। नडाल का अकापुल्को में यह यह कुल जो है आपका चौथा खिताब है। उन्होंने इससे पहले जो है आपका 2005, 2013 और 2020 में यह खिताब जीता था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी राफेल नडाल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री गिरिराज सिंह ने मनरेगा के लिए किस ऐप को लॉन्च किया है? Option A Lokpal app, option B Himmat app, option C Panchayat app, option D Vikas app. देखिए, हाल ही में केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्रालय द्वारा मनरेगा के लिए लोकपाल ऐप को लॉन्च किया गया है। यह ऐप ई गवर्नेंस की एक और कदम है जो लोकपाल को पारदर्शी और जवाबदेह तरीके से अपने कर्तव्य को पालन करने में मदद करेगा। ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा राज्यों में मनरेगा योजना के क्रियान्वयन से संबंधित विभिन्न स्रोतों अर्थात डिजिटल, भौतिक और जनसंचार माध्यमों से प्राप्त शिकायतों के आधार पर लोकपाल द्वारा शिकायतों के वर्गीकरण और रिपोर्टिंग के उद्देश्य से इस ऐप को विकसित किया गया है। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम अर्थात मनरेगा को भारत सरकार द्वारा वर्ष 2005 में राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005 के रूप में प्रस्तुत किया गया था। वर्ष 2010 में नरेगा का नाम बदलकर मनरेगा कर दिया गया। ग्रामीण भारत को श्रम की गरिमा से परिचित कराने वाले मनरेगा रोजगार की कानूनी गारंटी देने वाला विश्व का सबसे बड़ा सामाजिक कल्याणकारी कार्यक्रम है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए लोकपाल ऐप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, उड़ीसा के किस पूर्व मुख्यमंत्री का तिरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है? Option A Giridhar Gamang, option B Hemanand Hemanand Biswas Biswal, option C Janaki Ballabh Patnaik, option D Biju Patnaik. देखिए, उड़ीसा के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस के प्रमुख आदिवासी नेता हेमानंद विश्वाल का 25 फरवरी 2022 को निधन हो गया। वे तिरासी वर्ष के थे। हेमानंद विश्वाल को उड़ीसा में दलितों एवं आदिवासियों का बड़ा नेता माना जा रहा है। उन्होंने अपने पूरे राजनीतिक करियर में इन समुदायों हेतु समुदाय हेतु खास तौर पर काम किया। हेमानंद विश्वाल उड़ीसा के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री बने थे। हेमानंद विश्वाल सुंदरगढ़ जिले के लाइकेरा सीट की प्रतिनिधित्व करते थे। उन्होंने पहला चुनाव साल 1974 में कांग्रेस के टिकट पर लड़ा था।
तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी हेमानंद बिस्वाल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन ए दस मार्च, ऑप्शन बी बारह मई, ऑप्शन सी अठारह फर, अट्ठाईस फरवरी, ऑप्शन डी तीस जुलाई। देखिए सर चंद्रशेखर चंद्रशेखर वेंकट रमन द्वारा रमन इफेक्ट की खोज करने की स्मृति में हर वर्ष 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। चंद्रशेखर वेंकट रमन ने 28 फरवरी 1928 को रमन इफेक्ट की खोज की। इनके इस कार्य के लिए वर्ष 1930 में उन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। पहला राष्ट्रीय विज्ञान दिवस वर्ष 1987 में मनाया गया था। इसका मूल उद्देश्य लोगों में विज्ञान के महत्व और उनके अनुप्रयोगों के संबंध में संदेश का प्रचार करना है। वर्ष 2021 के लिए राष्ट्रीय विज्ञान दिवस की theme integrated approach and S S T for sustainable future है। इसका आयोजन विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय की राष्ट्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संचार परिषद द्वारा किया जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी 28 फरवरी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, भारत सरकार ने किस देश से भारतीयों को निकालने हेतु ऑपरेशन गंगा मिशन चलाया है? Option A Lithuania, option B Belarus, option C रूस, ऑप्शन डी यूक्रेन। देखिए युद्धग्रस्त यूक्रेन से भारतीयों को भारतीयों की वापसी के लिए भारत सरकार ने ऑपरेशन गंगा लॉन्च किया है। यूक्रेन के हवाई क्षेत्र को बंद कर दिए जाने के बाद वहां फंसे भारतीयों को निकलने के लिए विमान सेवाएं रोमानिया की राजधानी बुखारेस्ट और बुडापेस्ट से चलाई जा रही है। इस मिशन के तहत उड़ानें इस्तानबुल तक जाएगी और इसके बाद हंगरी के बुडापेस्ट पहुंचेगी। वापसी में ये विमान इस्तांबुल से होते हुए दिल्ली आएंगे। अभी तक भारत सरकार ने अपने करीब 2000 नागरिकों को सुरक्षित बाहर निकाला है और वहां फंसे अन्य नागरिकों को पड़ोसी देशों की सीमाओं पर स्थित विभिन्न ट्रांजिट पॉइंट के माध्यम से बाहर निकलने का प्रयास कर रही है। विदेश मंत्रालय द्वारा यूक्रेन से भारतीयों को निकालने में सहायता के लिए एक समर्पित ट्विटर हैंडल बनाया गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी यूक्रेन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर की वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार भारत का कौन सा स्थान है? इसमें जो है आपका भारत का कौन सा स्थान है, क्वेश्चन थोड़ा अलग हो गया, ठीक है। तो इसमें आपका ऑप्शन ए होगा चालीसवां, ऑप्शन बी इकतालीसवां, ऑप्शन सी बयालीसवां, ऑप्शन डी तिरालीसवां।
देखिए, यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर की वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार भारत का कुल आईपी स्कोर 38.4 प्रतिशत से बढ़कर 38.6 परसेंट हो गया है तथा अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा में 55 देशों में भारत का तिरालीसवां स्थान है। यो यो इस रिपोर्ट का नौवां संस्करण है जिसमें भारत का समग्र स्कोर जो है वो आपका 38.4 परसेंट से बढ़कर नवीनतम संस्करण 38.64 परसेंट जो कि 50 में से 50 में से 19.32 हो गया है। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में शीर्ष पांच देशों में आपका America, United Kingdom, Germany, Sweden और फ्रांस शामिल है। यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स का वैश्विक नवाचार नीति केंद्र बौद्धिक संपदा मानकों के माध्यम से दुनिया भर में श्रेष्ठ नवाचार और रचनात्मकता के लिए काम कर रहा है, जो नौकरियों का सृजन करता है, जीवन को बचाता है, वैश्विक आर्थिक और सांस्कृतिक समृद्धि को बढ़ावा देता है तथा वैश्विक चुनौतियों का सफलतापूर्वक समाधान करता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी तिरालीसवां। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है, कौन से मंत्रालय ने एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी अभियान का शुभारंभ किया है? ऑप्शन ए शिक्षा मंत्री, ऑप्शन बी वित्त मंत्री, ऑप्शन सी स्वास्थ्य मंत्री, ऑप्शन डी रक्षा मंत्री। देखिए, शिक्षा मंत्री ने एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी अभियान का शुभारंभ किया है। वर्ष 2021 में शिक्षा मंत्रालय ने ईबीएसबी के तहत भाषा संगम पहल शुरू की। भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी सांस्कृतिक विविधता को प्रोत्साहित करने, बहुभाषावाद को बढ़ावा देने और एक भारत श्रेष्ठ भारत की भावना का प्रसार करने के लिए शुरू किया गया है। इसका उद्देश्य शिक्षा मंत्रालय और माई गवर्नमेंट माई जीओवी इंडिया द्वारा विकसित भाषा संगम मोबाइल ऐप को बढ़ावा देना है। भाषा संगम मोबाइल ऐप को राष्ट्रीय एकता दिवस 2021, जो कि आपका थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को हुआ था, के उपलक्ष्य में शुरू किया गया था। इसका उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि लोग भारतीय भाषाओं में बुनियादी संवाद कौशल हासिल कर सके। इसके तहत 75 लाख लोगों द्वारा बुनियादी संवाद कौशल हासिल करने का लक्ष्य रखा गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए शिक्षा मंत्री। तो ये थे आज के करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, have a nice day, take care.